Hello दोस्तों, आज हम बात करेंगे दिल्ली सल्तनत में gulam vansh के सुल्तान ghiyasuddin balban के बारे में। हम बात करेंगे ghiyasuddin balban के गुलाम से लेकर के एक सुल्तान बनने तक के सफर के बारे में। हम बात करेंगे इसके शुरुआती जीवन के बारे में। हम बात करेंगे इसके द्वारा कराए गए कुछ महत्वपूर्ण कामों के बारे में। हम बात करेंगे इसके द्वारा लड़ी गई कुछ फेमस लड़ाइयों के बारे में भी, और आखिर में ये भी बात करेंगे कि कैसे ghiyasuddin balban की मौत हुई। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे इस काम को सपोर्ट करें। आइए हम शुरू करते हैं। तो ghiyasuddin balban का जन्म हुआ सन 1206 में सेंट्रल एशिया में, और ये एक इल्बारी तुर्क था। और बताया जाता है कि जब ghiyasuddin balban काफ़ी कम उम्र का था तभी उसको मंगोलियों ने किडनैप कर लिया था, उसको उठा लिया था ताकि वो उसको गुलाम बनने के लिए बेच सकें। और सबसे पहले जो है balban को ख्वाजा जमालुद्दीन ने खरीदा, जो कि बसरा का रहने वाला था। और ख्वाजा जमालुद्दीन ने ही उसको एक नाम भी दिया, जो नाम था बहाउद्दीन। और शुरुआत में जो है ghiyasuddin balban को बहाउद्दीन के नाम से जाना जाता था। और उसके बाद जो है जब ये ख्वाजा जमालुद्दीन दिल्ली में आया तब उसके बाद इल्तुतमिश ने balban को और बाकी कई गुलामों को जो है जमालुद्दीन से खरीद लिया था। और इल्तुतमिश के balban को खरीदने के बाद सबसे पहला जो काम balban को मिला था वो था वाटर कैरियर का। पहले समय में क्या होता था कि लोगों के घरों में जाकर के कुछ लोग पानी की व्यवस्था प्रोवाइड कराते थे, वो पानी को भरते थे और लोगों के घरों तक या फिर महल तक पानी को लेकर के आया करते थे। और यही काम जो है शुरुआत में balban को भी मिला था। उसके बाद जब इल्तुतमिश ने देखा कि ये जो balban है ये काफी इंटेलिजेंट है, काफी बुद्धिमान है, तो फिर इल्तुतमिश ने जो है इसको खासदार की पोजीशन दे दी। खासदार का मतलब होता था जो कि राजा का पर्सनल अटेंडेंट होता था। और इसी प्रकार से धीरे धीरे करके balban ग्रो करता गया, ग्रोथ होती रही उसकी। और उसको जो है आगे जाकर के इल्तुतमिश ने अपने सबसे भरोसेमंद 40 लोगों को मिला करके एक तुर्काने चहलगानी का निर्माण किया था, एक दल चालीसा का निर्माण किया था। तब उसमें जो है balban को स्थान मिला और balban जो है दल चालीसा का मेंबर बन गया। दल चालीसा के मेंबर जो थे उनके अंदर उतनी ही पावर हुआ करती थी जितनी कि वहां के वजीर के अंदर, यानी कि वहां के प्राइम मिनिस्टर के अंदर हुआ करती थी। और ये जो दल चालीसा थी ये जो है डायरेक्टली सुल्तान को रिपोर्ट किया करती थी, यानी कि अब जो है balban के हाथ में काफी पावर आ चुकी थी। और जब दिल्ली सल्तनत में रजिया सुल्तान का राज था तब balban को एक और पोजीशन मिल गई जिसका नाम था अमीर शिकार, यानी लॉर्ड ऑफ the Hunt की पोजीशन भी balban को मिल चुकी थी। और धीरे धीरे करके balban काफी पावरफुल होता गया, उसका इन्फ्लुएंस जो है दिल्ली सल्तनत में बाकी मंत्रियों के बीच में काफी बढ़ने लगा। और बताया जाता है कि ghiyasuddin balban जो था वो एक किंग मेकर था, यानी कि कौन सुल्तान बनेगा कौन सुल्तान नहीं बनेगा, या किसको हटाया जाए या किसको सुल्तान बनाया जाए, ये सब कुछ बातों में उसका एक बहुत बड़ा योगदान रहा करता था। और balban के सामने ही दिल्ली सल्तनत में 5 सुल्तान आए और चले गए, और कौन दिल्ली सल्तनत पर राज्य करेगा और कौन नहीं करेगा इस बात के डिसीजन में जो है balban का एक बड़ा हाथ रहा करता था। और जब इन्होंने अलाउद्दीन मसूद को हटवा करके दिल्ली सल्तनत में नसीरुद्दीन महमूद को सुल्तान बनवा दिया, तब जो है balban ने अपने लिए वजीर की पोजीशन को वहां पर रिजर्व कर लिया। और फिर सन 1246 से लेकर के 1265 तक balban ने दिल्ली सल्तनत पर एज अ वजीर जो है राज्य किया। कहा जाता है कि ये जो नसीरुद्दीन महमूद था ये केवल नाम का सुल्तान था, ये बहुत ज़्यादा ध्यान अपने एडमिनिस्ट्रेशन पर अपने राज्य में नहीं दिया करता था, पर जो पूरा शासन चलाया करता था वो balban ही था। जो बड़े मेजर डिसीजन होते थे वो balban ही लिया करता था और पूरे शासन को संभालने का काम उस समय पर balban का ही था। और balban को ही जो है नसीरुद्दीन महमूद ने एक टाइटल भी दिया था और वो था उलूग खान, यानी कि खान ऑफ वर्ल्ड, यानी कि संसार का खान। और ये टाइटल जो है नसीरुद्दीन महमूद ने ghiyasuddin balban को दिया था। और इसी के साथ साथ जो है ghiyasuddin balban ने नसीरुद्दीन महमूद के साथ अपनी एक बेटी की शादी भी करवा दी थी। और नसीरुद्दीन महमूद के मरने के बाद जब नसीरुद्दीन महमूद सन 1265 में मरा, उसके बाद जो है दिल्ली सल्तनत पर सुल्तान बनने के लिए ghiyasuddin balban तैयार हो गया। और फिर जो है ghiyasuddin balban दिल्ली सल्तनत का 9वां सुल्तान बना। कहा जाता है कि इसने सुल्तान बनने के लिए जो कोई भी इसके रास्ते में आया नसीरुद्दीन महमूद के बाद उन सबको मरवा डाला और फिर जो है balban दिल्ली सल्तनत का 9वां सुल्तान बन गया। और जब ये सुल्तान बना तब इसकी उम्र जो है लगभग 60 वर्ष की थी। और इसी तरह से सबसे पहले जो दिल्ली सल्तनत पर मोहम्मद गौरी ने राज्य किया, उसके बाद उसके मरने के बाद कुतुबुद्दीन ऐबक आया, उसके बाद इल्तुतमिश आया, उसके बाद रुकनुद्दीन फिरोज आया, फिर आई रजिया सुल्तान, फिर आया मुइज़ुद्दीन बरहम, फिर आया मसूद शाह और उसके बाद आया नसीरुद्दीन महमूद और जो है 9वां सुल्तान जो है फिर दिल्ली सल्तनत का ghiyasuddin balban बना। और सुल्तान बनते ही जो है ghiyasuddin balban ने एक जो बड़ा डिसीजन लिया वो था इसने दल चालीसा के 40 लोगों को मरवा डाला था, क्योंकि जो दल चालीसा थी उस समय पर इतनी ज्यादा पावरफुल हो चुकी थी कि इनके हाथ में बहुत बड़ी पावर रहा करती थी और ये चाहते तो किसी को सुल्तान बना भी सकते थे और किसी को सुल्तान के पद से हटवा भी सकते थे। और इसको लगता था कि ये जो दल चालीसा है ये इसके रास्ते में रोड़ा बन सकती है, तो balban ने जो है अपने शासन में इन दल चालीसा के 40 लोगों को मरवा डाला। कोई कहता है कि balban ने एक एक करके इनको मरवा डाला और किसी का मानना है कि balban ने इन 40 को किसी मिशन पर भेजा और उसके बाद सेना पीछे से भेज करके इन 40 लोगों को मरवा डाला। किसी भी तरीके से मरवाया हो, पर balban ने दल चालीसा को खत्म करवा दिया अपने शासनकाल में। और balban ने ही एक और चीज स्टार्ट कराई दिल्ली सल्तनत में, वो थी सजदा और पाइबोस की प्रथा। सजदा हुआ करता था कि आप जो है राजा को घुटनों के बल आकर के जो है प्रणाम करेंगे और पाइबोस हुआ करता था कि आप जो है पूरे लेट करके सुल्तान के पांवों को चूमेंगे। और इस तरीके के जो सैल्यूटेशन है, इस तरीके के जो अभिवादन है, ये जो है ghiyasuddin balban ने अपने शासनकाल में शुरू करवाए थे। और एक और बड़ी चीज जो balban ने अपने शासनकाल में करवाई वो ये करवाई कि इसने जो है लौह और रक्त की नीति को शुरू करवाया, policy of iron and blood को इसने शुरू करवाया। इसके तहत क्या हुआ करता था कि कोई भी जो है राजा के खिलाफ नहीं बोल सकता था, उसका मानना था कि जो राजा है, जो सुल्तान है, ईश्वर का ही भेजा हुआ एक दूत है और खुदा को छोड़ करके किसी को यह अधिकार नहीं कि कोई सुल्तान से उसके कामों के बारे में जवाबदेही मांगे या उसके किसी भी काम पर कोई उंगली उठाए। और इसने कहा कि अगर कोई भी मेरे निर्णय से असहमति जताएगा तो उसको जो है सीधा मरवा दिया जाएगा, उसकी गर्दन होगी और हमारी तलवार होगी। और उसने इस नीति को इसलिए चलवाया था क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बताया, इसने जो है दल चालीसा के 40 पावरफुल लोगों को मरवा दिया और जो नसीरुद्दीन महमूद का और कोई भी उत्तराधिकारी था उन सबको भी इसने मरवा डाला। तो दिल्ली की सल्तनत ने जो है बगावत कर डाली थी इसके खिलाफ और उसी बगावत को शांत करने के लिए इसने कहा कि अगर कोई भी मेरे से बोलेगा या मेरे किसी भी काम पर सवाल उठाएगा तो उसको मरवा डाला जाएगा। और कहा जाता है कि balban ने अपने दरबार में बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट जो है नियम कानून लगा रखे थे, यानी इतने नियम कानून वहां पर स्ट्रिक्ट थे कि कोई जो है balban के दरबार में हंस भी नहीं सकता था। और जो है वाइन और शराब और जो जुआ है, गैम्बलिंग, इन सब चीजों को balban ने अपने टाइम में बैन करवा दिया था। और कहा जाता है कि balban ने खुद भी वाइन पीना छोड़ दिया था। और balban की अपीयरेंस के बारे में बताया जाता है कि balban जो है अपने समय में एक लंबी दाढ़ी रखा करता था और बिल्कुल जो है बगैर किसी एक्सप्रेशन के रहा करता था, यानी कि ना वो किसी को अपनी खुशी के बारे में जताता था और ना किसी को अपनी दुख के बारे में जताता था। एक और काम जो balban ने अपने शासनकाल में किया वो ये था कि इसने जो है एक बहुत ही वेल ऑर्गेनाइज्ड इंटेलिजेंस सिस्टम को जो है अपनी सल्तनत में बनाया। balban ने जो है जासूसों को तैनात किया और ये जो जासूस होते थे ये एक इंडिपेंडेंट अथॉरिटी हुआ करते थे, यानी कि इनको सुल्तान को छोड़ किसी और को रिपोर्ट करने की जरूरत नहीं पड़ा करती थी। और इसी प्रकार से जो है balban ने कुछ सीक्रेट रिपोर्टर्स को और कुछ न्यूज राइटर्स को भी जो है हर एक डिपार्टमेंट में रखवा दिया था। और जो इक्ता और इक्तेदारी की जो प्रथा थी जो इल्तुतमिश के द्वारा स्टार्ट कराई गई थी, उसमें भी कुछ जो है मॉडिफिकेशंस balban ने अपने शासनकाल में कराई। उसने क्या किया कि जो पुराने जो इक्तेदार हुआ करते थे, जो कि अब जो है उनको सर्विस नहीं दे रहे, उनको मिलिट्री या उनको और कोई किसी प्रकार की सर्विस नहीं दे रहे हैं, तो उसने क्या किया, उन सभी से वो जो प्रांत उनको दिए गए थे, वो इक्ते जो दिए गए थे उनको वापस ले लिया और उन सबको जो है एक पेंशन दे दी जो कि लगभग 50 टका की हुआ करती थी। और बाकी कुछ जवान लोगों को वहां पर उसने इक्तेदार बना दिया और उनके पास जो इनकम आती थी उस पर वो कुछ टैक्स भी उनसे वसूला करता था। और जैसे कि कुछ लोग थे जो कि पहले मिलिट्री सर्विसेज प्रोवाइड कराया करते थे, उनके मरने के बाद जब वो उनके जो इक्ते थे उनके पत्नी या उनके बच्चों के हाथ में आ गए थे, तो वहां से भी जो है उसने वो इक्ते वापस ले लिए और उनको कुछ राशि जो है धन के रूप में दे दी थी। और ghiyasuddin balban के शासनकाल में बताया जाता है कि बहुत बड़ी मात्रा में जो है पंजाब के अंदर कन्वर्जन्स हुए थे, यानी कि बहुत से लोगों ने जो है इस्लाम धर्म को balban के शासनकाल में अपनाया था। एक और चीज जो balban ने हिंदुस्तान में प्रपोज की थी या इंट्रोड्यूस की थी वो थी फेस्टिवल ऑफ नवरोज, यानी नवरोज का एक त्योहार था जो कि एक पर्शियन त्योहार हुआ करता था, जो कि पर्शियन न्यू ईयर हुआ करता था। तो उस चीज को भी जो है balban ने भारत में इंट्रोड्यूस किया, जो कि मनाया जाता था 21 मार्च को। और एक और टाइटल जो balban ने अपने आप को दिया वो दिया नियाबत खुदा, यानी कि खुदा का बंदा। वो अपने आप को खुदा का बंदा मानता था और वो ये मानता था कि जबकि मैं खुदा का बंदा हूं तो कोई भी मेरे किसी भी डिसीजन पर सवाल नहीं उठा सकता। और अगर हम बात करें balban के द्वारा लड़ी गई लड़ाइयों या उसकी मिलिट्री अचीवमेंट्स के बारे में, तो बहुत सी मिलिट्री अचीवमेंट जो है balban की उसके वजीर वाले काल में रही, जैसे कि उसने उच्च की जगह को मसूद शाह के शासन में अपने कब्जे में किया था। और फिर जो है उसने जो बंगाल का गवर्नर था, जबकि उसने अपने आप को इंडिपेंडेंट जो है घोषित कर दिया था, तब उसके बाद उस विद्रोह को दबाने के लिए भी balban ने कड़े कदम उठाए थे। और उसके बाद जो है उसने अपने बेटे को बुगरा खान को जो है वहां का गवर्नर बना दिया था। उसने राजपूतों के हाथ से ग्वालियर को वापस लिया था। सन 1247 में उसने चंदेलों को दबाया था। और उसके बाद जो है कहा जाता है कि balban ने कई बार जो है मंगोलों की आर्मी को भी भारत में सक्सेसफुल होने नहीं दिया। उसने कई बार जो है मंगोलों की आर्मी को भारत से भगाया था। और सन 1885 में balban के जीवन में एक बहुत बड़ी घटना घटित हुई, जो हुई इस प्रकार से कि जब उसका बेटा, जो उसका बड़ा बेटा था मोहम्मद खान, जब वो मंगोलों से युद्ध करने के लिए गया तब वहां पर उसके बेटे मोहम्मद खान की मृत्यु हो गई थी। और balban हमेशा से जो है अपने बड़े बेटे मोहम्मद खान को ही अपने बाद अपना उत्तराधिकारी बनाना चाहता था। और कहा जाता है कि balban जो है मोहम्मद खान से बेहद प्यार किया करता था और बहुत ज्यादा चाहता था वो अपने उस बड़े बेटे को। और अब balban को अपने लिए अपने बाद एक उत्तराधिकारी चुनना था और जो उसका दूसरा बेटा था बुगरा खान, वो जो है गद्दी को नहीं चाहता था। तो इसलिए balban ने अपने पोते को कैकशरू को जो है अपने बाद अपना उत्तराधिकारी घोषित किया, जो कि उसके बड़े बेटे मोहम्मद खान का ही बेटा था। और उसके बाद जो है सन 1287 में 80 साल की उम्र में ghiyasuddin balban की मृत्यु हो गई। और उसकी मृत्यु का कारण बताया जाता है कि उसका जो बड़ा बेटा था मोहम्मद खान, उससे वो बहुत ज्यादा प्यार करता था और उसकी जो मौत है, उसकी मौत का गम जो है वो बर्दाश्त नहीं कर पाया और उसकी मौत के गम में ही जो है ghiyasuddin balban की जान चली गई। और इसी प्रकार से जो है 80 साल की उम्र में ghiyasuddin balban की मृत्यु हुई। और दोस्तों यही थी ghiyasuddin balban के पूरे जीवन की कहानी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thanks for watching this video.